नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज हम बात करेंगे मास फाइनेंशियल सर्विस कंपनी के बारे में। इस कंपनी में फ्रेंड्स मुझे लगता है कि बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। ये स्टॉक में जो थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, ये स्टॉक को थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करके चलना चाहिए। जिन्होंने रिस्क नहीं लेना है तो ये वीडियो को बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि एक स्मॉल कैप स्टॉक है तो हाईली रिस्क स्टॉक है फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो मार्केट कैप है इसका 2600 करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। थोड़ा सा अगर रिस्क ले सकते हैं ये वीडियो को आगे देखते रहिए फ्रेंड्स। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको जरूर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी की 2600 करोड़ का मार्केट कैप है और बिल्कुल एक एनबीएफसी स्टॉक है। तो उसी के साथ में अगर हम कंपनी के अगर हम देखते हैं यहाँ पे पी के बारे में, ओनली 16 का पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। अगर इसी हिसाब से देखेंगे यहाँ पे 100% एनालिस्ट यहाँ पे बाइंग का कॉल दे रहे हैं और बाकी सारे पैरामीटर भी आपको एक बार बिल्कुल जरूर स्टडी करना चाहिए। यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, ये एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। उसी के साथ में एंट्री भी देखिए, एंट्री पॉइंट भी गुड बता रहा है और कंपनी के ऊपर कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, नो रेड फ्लैग जोन्स। ये सारी चीज़ अगर हम देखते हैं, उसी के साथ में अगर कंपनी का फाइनेंस स्टडी करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं कंपनी प्रॉफिटेबल है कि नहीं है, वो चीज़ हमें बिल्कुल एक बार जरूर हमें स्टडी करना चाहिए। फ्रेंड्स, कंपनी का प्रॉफिट को अगर एक बार स्टडी करेंगे तो यहाँ पे देखिए 2018 को रेवेन्यू देखने को मिला था 476 करोड़, उसके बाद में 604 करोड़ देखने को मिला, उसके बाद में यहाँ पे 710 करोड़ देखने को मिला, उसके बाद में यहाँ पे 627 करोड़, उसके बाद में यहाँ पे 691 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला। कंपनी का रेवेन्यू तो ठीक है। उसी के साथ में अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 105 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर 2019 को देखते हैं, यहाँ पे 153 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि यहाँ पे बहुत बढ़िया से कंपनी का नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था। उसी के साथ में यहाँ पे अगर हम देखते हैं 167 हुआ उसके बाद में, उसके बाद में यहाँ पे कोविड का सिचुएशन था तो यहाँ पे 144 करोड़ फिर भी कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किया, जो कि नेट प्रॉफिट पोस्ट किया। उसी के साथ में यहाँ पे 159 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है। कंपनी लगातार तरीके से अपने तरीके से यहाँ पे नेट प्रॉफिट ग्रोइंग हो रहा है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे कंपनी का बैलेंस शीट, बैलेंस शीट भी फ्रेंड्स सुपर है। उसी के साथ में अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे प्रमोटर के पास में देखिए सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी प्रमोटर के पास में, जो कि 73.6% का हिस्सेदारी प्रमोटर के पास में, और यहाँ पे म्यूचुअल फंड भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है, जो कि इतना स्मॉल कैप स्टॉक है, उसके बावजूद यहाँ पे भी म्यूचुअल फंड का 8% का हिस्सेदारी है और डीआईआई का 1.3 है। और यहाँ पे एफआई का इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है क्योंकि आज स्मॉल कैप स्टॉक है तो यहाँ पे एफआई का इन्वेस्टमेंट नहीं है। और यहाँ पे रिटेल के बारे में अगर बात करेंगे, रिटेल के पास में सिक्स परसेंटेज का हिस्सेदारी है, अदर पार्टी के पास में नाइन परसेंटेज का हिस्सेदारी देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। उसी के साथ में अगर हम आज के एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करूंगा, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस देखने को मिला है 491 के पास में, और यहाँ पे देखिए 52 वीक का लो कितना है, 460 है 52 वीक लो, बिल्कुल एक 52 वीक लो के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, जो कि 52 वीक का लो कब था, 1 फरवरी था, तब से अभी तक का वही 52 वीक लो के पास में चल रहा है। उसी के साथ में अगर ट्रेडिंग का क्वांटिटी देखेंगे ना, 25,138 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है, उसके साथ में डिलीवरी उठाया गया है 19,849 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 79% का यहाँ पे फ्रेंड्स डिलीवरी उठाया गया है, जबरदस्त तरीके से कंपनी में डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स। तो उसी हिसाब से अगर हम देखते हैं चार्ट पैटर्न में फ्रेंड्स, तो चार्ट पैटर्न में मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए, अगर आप कुछ दिन पहले स्टडी करेंगे, स्टॉक में भारी एक गिरावट देखने को मिल रहा था। कोविड के बाद में इमीडिएटली यहाँ पे रिकवरी आया था स्टॉक में। कोविड में देखिए कितना बड़ा करेक्शन हुआ था, उसके बाद में यहाँ पे कोविड के बाद में यहाँ पे भारी तेजी आया था और यहाँ पे बिल्कुल एक 150% तक का गेन दिखाया था, जो कि लोअर लेवल से। फिर भी वहाँ पे एक करेक्शन आया, इतना बड़ा करेक्शन आने के बावजूद देखिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे माल उठाया गया। किसी ने ऑपरेटर ने यहाँ पे जरूर देखा कि स्टॉक एक मतलब बहुत एक लोअर लेवल पे आ चुका है, जो कि वैल्यूएशन इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे आ चुका है, तो यहाँ पे ऑपरेटर ने एंट्री मारा, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना जबरदस्त तरीके से वॉल्यूम यहाँ पे बाइंग किया, ठीक है, जबरदस्त तरीके से यहाँ पे वॉल्यूम बाइंग हुआ। बाइंग होने के बाद में यहाँ तक लेके आए उसका वॉल्यूम, ठीक है। तो उसके आने के बावजूद में फिर, फिर से क्या हुआ, फिर से मार्केट में ये स्टॉक में देखिए फिर से पिटाई स्टार्ट हो गया, फिर से करेक्शन हुआ, फिर से स्टॉक एक सही लेवल पे फिर से उसी लेवल पे आ चुका है, जो मतलब यहाँ पे जिस ऑपरेटर ने जिस लेवल तक बाइंग करके लेके गया है उस लेवल तक फिर से यहाँ तक आ चुका है। तो मतलब यहाँ पे हमें बिल्कुल एंट्री लेना चाहिए, क्योंकि जहाँ पे बड़े-बड़े ऑपरेटर लोग भी एंट्री करके रखते हैं ना, जो बाइंग करके रखते हैं, तो मतलब हमारे हम, हमें अगर उसी लेवल पे फिर से स्टॉक मिल जाए ना, तो मतलब ये सोना पे सुहागा है मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में माल उठाया जा रहा है और इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे है और स्टॉक एक बहुत बढ़िया लेवल पे चल रहा है। यहाँ पे अगर सीधा सीधा हम अगर सीधा सीधा एक लेवल लेके चलते हैं, सीधा यहाँ तक का अगर मैं लेवल लेके चलता हूँ, ठीक है, जो कि 723 तक अगर लेके चलता हूँ रिसेंट हाई तक, यहाँ से लेकर अगर रिसेंट हाई तक लेके चलते हैं, बिल्कुल एक 48% का गेन है, बिल्कुल एक 6 मंथ्स में अपना टारगेट अचीव करा सकता है, ठीक है। आप देख रहे हैं ना, जब मार्केट में जब ऑपरेटर एंट्री मारता है ना, तो डायरेक्टली 3 दिन में अपना टारगेट अचीव करा देता है, ठीक है ना। तो इस हिसाब से यहाँ पे बिल्कुल एक 50% तक का आपको प्रॉफिट मिल सकता है। ये कभी आएगा किसी को नहीं पता, ठीक है। किसी दिन ऑपरेटर यहाँ पे आएंगे, उठा के लेके जाएंगे, डायरेक्टली यहाँ पे आपका एक हफ्ते में आपका टारगेट अचीव करा देंगे 48-50% का, ठीक है। ये आपका पहला टारगेट है मेरे हिसाब से, पहला टारगेट आपका 48% तक का आप लेके चल सकते हैं। और एक नेक्स्ट टारगेट बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, नेक्स्ट टारगेट बिल्कुल आप यहाँ तक लेके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी एक ये सेम सिचुएशन है, जो कि यहाँ पे ऑपरेटर यहाँ पे बहुत सारा माल यहाँ पे रेजिस्टेंस बना के रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल एक रेजिस्टेंस बन रहा है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, ठीक है, 1071 लेवल तक। अगर आप वहाँ तक अगर अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं तो भी वो टारगेट भी अचीव हो सकता है। और वहाँ तक का टारगेट अगर देखेंगे कितना परसेंटेज का गेन है फ्रेंड्स, तो यहाँ तक अगर हम लेके चलते हैं वन, वन हंड्रेड एटीन परसेंटेज का गेन है। हो सकता है इसके लिए आपको एक साल लग सकता है, डेढ़ साल लग सकता है, दो साल लग सकता है, ऐसा कोई गारंटी नहीं है कि आपको सिक्स मंथ्स में अचीव हो जाएगा, एक साल में अचीव हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर दो साल में आपको एक 118 परसेंटेज का गेन मिलता है ना फ्रेंड्स, एक ज़बरदस्त तरीके से गेन बन सकता है फ्रेंड्स। हर एक साल में मेरा जो एक्सपेक्टेशन है थर्टी परसेंट है, थर्टी परसेंट का हिसाब से अगर हम पोर्टफोलियो ग्रोइंग करते हैं तो ढाई साल में अपना पोर्टफोलियो डबल होता है। लेकिन उसके बीच में ऐसा सिनेरियो भी आता है मार्केट जो कि छः महीना एक साल तक मार्केट बिल्कुल कंसोलिडेशन रहेगा, ठीक है। जो मार्केट जब रैली दिखाएगा ना, छः महीने में एक साल में अपना बिल्कुल पोर्टफोलियो ज़बरदस्त तरीके से ग्रोइंग करेगा। यही सारा फेज को हमें बिल्कुल अपना पेशेंस के साथ में इन्वेस्टमेंट करके रहना है, बिल्कुल पैनिक नहीं करना है फ्रेंड्स, ठीक है। मैं आपको यही सलाह दे सकता हूँ फ्रेंड्स। अगर हम आरएसआई के बारे में बात करेंगे, इसका आरएसआई देखिए, इसका आरएसआई बिल्कुल एक 35 का लेवल तक आ चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। मुझे लगता है ये एक बाइंग का अपॉर्चुनिटी है, आप बिल्कुल इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन किसी भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उसी बेसिस पे आपको किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है, बाय और सेल का कॉल लेना है। अगर फिर भी अगर आप Stock Market में न्यूली इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपको कुछ जानकारी चाहिए, आप मेरे साथ में जरूर कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं, जो कि यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो कि आपका लॉस जो रहेगा लॉस को मिनिमाइज कर सकते हैं और प्रॉफिट की किस हिसाब से ग्रो करना है और हर एक ढाई साल से तीन साल में कैसे पोर्टफोलियो डबल करना है, वो सारे जानकारी आपको मिल जाएगा इस नंबर पे। अगर आप मैसेज में व्हाट्सएप में आते हैं, हर एक चीज़ का आपको डिटेल analysis मिलेगा और हर एक वीक में आपको चार्ट का भी analysis मिल जाएगा फ्रेंड्स। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए। अगर आप फ्रीली सीखना चाहते हैं तो वहाँ पे प्लेलिस्ट भी जरूर विजिट कीजिए, वहाँ पे काफ़ी सारा चीज़ फ्री में भी सीख सकते हैं friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।